वेलकम अलजेब्रा इस वीडियो एपिसोड में आप सबुन का स्वागत है एसेसे और एलवे के लिए ये एक इंपॉर्टन पार्ट है जबकि अब बैंक पियों में भी इससे कुश्चिन पुछे जाने लगे हैं अलजेब्रा में हम लोग फॉर्मूला से ले करके उसके पूरे बीहिवियर से परचित हो चुके हैं और डेल सारे कुश्चिन लगातार बनाते चले जा रहे हैं इसी सिलसिले में आज ये अगली कड़ी मौजूद है आई देखते हैं परस्ट कुश्चिन है हम लोग को देखना होता है क्या दिया है और क्या चाहिए जो चाहिए वो लिनेर एक्वेशन टाइप का नहीं है 2A, 3A, 4A नहीं है या क्वाड़िक A square प्लस 2A, 2A ऐसा नहीं है A square 1 by A square है ये कुछ इशारा करता है A square plus 1 by A square है ये 3 by A है ये कुछ इशारा करता है अगर हम इसका LCM ले ले हैं, तो दिमाख खराव हो जाए to the power of 4, इतना बड़ा बनाने का इरादा नहीं है, उस shape में क्यों न लाया जाए, उस shape में कैसे लाया जाए, हमारे पास दिया हुआ है, a square minus 4a minus 1 equals 0 दिया हुआ हम लोग a से डिवाइड कर दें अगर सबको, a से सबुआ को डिवाइड कर दें, a से सबुआ को डिवाइड कर दें, तो a minus 4 minus 1 by a is equal to 0 अधा है न, that means a minus 1 by a is equal to 4, आया न, उस shape में, आया की नहीं आया, आपको दिख रहा है, 3 common लेंगे, तो a minus 1 by e जिसका value हम लोग निकाल चुके, और बस a square plus 1 by a square चाहिए, और वो तो हम लोग तरह तरह से निकाल साथे हैं, हम लोग चाहें तो इसका square कर दें, तो भी निकल जाए, इसका square कर दें, तो 4 कर स्कार 16, और a minus b whole square, a square plus b square, minus 2 into a into b, minus 2 into a into b, आप जानते हैं क्या होता है, minus 2, आगया न, a square plus 1 by a square is equal to 18, बोले, समझ में आया, अब हमें क्या चाहिए था, एक चाहिए था a square plus 1 by a square, और दूसरा चाहिए था 3 common लें, तो a minus 1 by a, और हमनों तो लोगा value जानते हैं, this is 18 and this is 3 into 4, यानी 18 plus 12, यानी की 30, समझें, यह हमारा पहला कुश्चन था, ठीक है, मेरे क्याद से समझ में आगया होगा है, second question, अगर आपने उसको समझा नहीं, सही धंग से treat नहीं किया, जैसे वहाँ थोड़ा सा कुछ और कर देते तो गुलच कर रहे जाते, यहाँ भी थोड़ा भी उठपटांग कर विजेगा तो गुलच कर रहे जाएगा, question का एक direction होता है, उस direction को पहचान, first time, a plus 1 by b is equal to 1, okay, and b plus 1 by c is equal to 1, okay, then c plus 1 by a is equal to what, एक तो c plus 1 by a is equal to what, दूसरा क्या what, तो यह what, मतलब इसमें कहीं a, b, c नहीं है, इसका मतलब वहीं कुछ हो जाना है, कट जाना है, कुछ हो जाना है, हमें क्या चाहिए, c plus 1 by a, first में देखिए, a और b में relation है, second में देखिए, b और c में relation है, कुछ दिख रहा, b is common, और b के अलावा क्या है, एक में a, दूसरे में c, finished, एक से c का value, दूसरे से a का नहीं, 1 by a का, निकालेंगे in terms of b, हो गया, direction समझाया न, हमें चाहिए, c का value, c का value, यहाँ से in terms of b, हमें चाहिए, 1 by a, यहाँ से b के नुख में, और दोनों को जैसे ही operate करेंगे, result सामने होगा, आई हम लोग देखते हैं, दोनों से देखते हैं, यहाँ से हम लोग 1 by a निकाल लेते हैं, 1 by a देखी तो क्या होगा, पहले तो a अगर हम लोग निकाले हैं, तो 1 minus 1 by b होगा न, यानि b minus 1 by b होगा तो 1 by a अगर बोलेंगे, तो b by b minus 1 होगा की नहीं, ठीक, दूसरा वाला, जाना देखी, 1 by c अगर हम लोग बोलें, तो क्या आता है, 1 minus b, हमें c चाहिए, तो c क्या होगा, 1 by 1 minus b, यहां पर क्या है, b minus 1 न, हमें भी चाहिए b minus 1, तो बोलेंगे, ठीक है, minus 1 by b minus 1, just finished, हमें निगालना था, c plus 1 by a, c का वैए, minus 1 by b minus 1, or 1 by a का वैए, b by b minus 1, जा देखी तो क्या है, b minus 1, b minus 1, 1, 1, 1, 1, cancel, 1, answer, वो यह समझे रहे हैं, मैं दिखाल से एक बार बात समझ में आ रही होगी, और मुझे दूसरी बार बोलने की जरुवत नहीं है, क्योंकि जो direction हमने पहले तह कर दिया था, यानि कि जो होना था, naturally, उसी तरह से आगे बढ़े, ठीक है? 3rd number question, देखिए, one of the factors of the expression this is, दो तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं, एक, कि हम लोग इसका corresponding boundary equation निकाल देते हैं, इसको जिरो, और एक से value निकाल देते हैं, factor पता है, और दूसरा, factorize कर देते हैं, दोनों में से जो पसंद हूँ, factorize करते हैं, आई, factorize करते हैं, यह लिखा हुआ है, 4 root 3 x square, plus 5 x, minus 2 root 3, यह लिखा हुआ, जरा सो, देखिए, x square का coefficient क्या है, 4 root 3, 4 root 3 को यहां लाइए, पकड़के, plus 4 root 3 को पकड़के लाइए, और इसको भी, minus 2 root 3 लाइए, अदोनों को multiply किजिए, plus into minus, minus, minus का one meaning है, plus का another meaning है, 4 x 2, 8, root 3, root 3, 3, 8 x 3, 24, 24 को factorize कीजिए, 2 x 2 x 3 लाइए, वही 8 x 3, इनको आपस में multiply करके, 2 numbers बनाने, ऐसे 2 numbers, जिनको, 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 अगर यहाँ plus होता, तो add करके middle वाला आए, और minus है, तो एक में दूसरा subtract करके आए, 8 और 3 लेंगे की नहीं, 8 में 3 subtract किया, तो 5 लेंगे की नहीं, बस, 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 यहाँ पर लिखते हैं, कुछ नहीं, 8 minus 3, बस, इसे लिए break कर देते हैं ना, 8 x minus 3 x, 8 x minus 3 x, 8 x minus 3 x, लेखे, 4 root 3 x square, minus 2 root 3, बस, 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 यहाँ देखे तो, 4 और x, और x कमन आएगा की नहीं, 4 और x कमन आएगा, तो क्या बचेगा, root 3 x, 4 x कमन आएगा, तो क्या बचेगा, 2, यहाँ से क्या कमन आएगा, यहाँ से root 3 कमन आएगा, तो यह बचेगा, root 3 x, और यह, minus बाहर ले चुके हैं, plus 2, और यह root 3, x plus 2 कमन आएगा, तो 4 x minus root 3, यह दोनों ही factors हैं, इन में से कोई पूछा है, 4 x minus root 3 है, यह नहीं होगा, 4 x minus, minus root 3, बी नमबर इस दाएगा, समिझ में आएगा, 4 x minus root 3 इस दाएगा, ठीक है, यह हमारा था, 3rd number question, इसके बाद, 4th, for a is greater than b, जरुवत है, यूज होना है, a plus b is given 5, a plus b 5 दिया है, और a b 6 दिया है, तो हमें निकालना है, हमें निकालना है, कि a square minus b square, क्या होता है, यह हमें निकालना है, कही तरीके से निकाल सकते हैं, एक तरीका, बड़ा formula पढ़े है, a plus b into a minus b, a plus b तो पता है, a minus b निकालने तो हो जाए, a minus b कैसे निकाले, बहुत सारे तरीके से निकाल सकते हैं, one of the way, a minus b whole square is equal to, हमको इनके terms में चाहिए, a plus b whole square minus, minus, यह तो plus 2 भी आएगा, minus 4 यह, a plus b, 5 का square क्या होगा, 25, 4 into 6 क्या होगा, 24 माने 1, a minus b क्या होगा, square root of 1 यानि 1, और a चुकी बढ़ा है, b से यह पहले ही दे दिया है, इसलिए इसका मतलब होगा, 1, plus 1, not minus 1, यह निकालने तो plus minus 1 आगा, लेकिन हमें मालू है, कि यह इस greater than, इसलिए हमें लेना होगा, बोलेंगे, this is fast method, सामझ गया है, पर मुझे पसंद नहीं है, क्या जरूरत है यह सब करने की, जरूरत क्या है, जरूरत क्या है, अंसर तो दिखता है, अंसर तो दिखता है, A भी factorize किजिए, 2 into 3, 2 plus 3, 5, 2, 3, A is greater than B, जयनि A वर 3, B वर 2, कुछ करना है क्या, 3 plus 2, 5, 3 minus 2, 1, 5 is the answer, काहे का उससब formula भाई, क्या जरूरी है, एक्जाम के question में, असा ही कुछ न कुछ चुपावा होता है, मरे ख्याल से आपको समझ में, आगे होगा, ठेक है, this is the best method, और फिफ्ट निवर कुछ्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च, a to the power 1 by 3 is equal to 11, then the value of a square minus 331 a is equal to what, पूछा है, क्या पूछा है दिखी तू, a square minus 331 a is equal to what, देखने में कितना खतरनाक लग रहा है, कुछ नहीं है, अरे भई हम लोग जानते हैं, 11 का power 1, 11 होता है, 11 का square 1, 2, 1 होता है, और 11 का, का जो Q लेते हैं, तो 1, 3, 3, 1 होता है, यह तो सब को पता है, 1000 rupees at the rate of 10% paranam, in 3 years, how much? 1, 3, 3, 1, वही तो है, और क्या है? तो देखिए, यह हमें पता है, तो क्या दिया हुआ है, a to the power 1 by 3 is equal to 11, एरे, क्या हुआ 11 का Q हुआ ना, 1, 3, 3, 1 हुआ ना, अभी बच्चा जैसा, ऐसे करने का कुछ मतलूब नहीं है, यह तो हमें मालूम है, 1 by 3 उदर जाके होगे है, अब क्या 1, 3, 3, 1 का इस्वार निकालें? नहीं, बड़ा मेजार बात है, कुछ करना ही नहीं है, अंसर हो गया, यह है 1, 3, 3, 1, और यह 1, 3, 3, 1 में, 3, 3, 1 खत्म हो गया, अंसर, कुछ करना ही नहीं है, वोडी समझे में आया या नहीं है, 1, 3, 3, 1 में, 1, 3, 3, 1 में, 3, 3, 1, finished, गटे गए, 1,000 बचा, 1,000 into 1, 3, 3, 1 is equal to 1, 331,000 अंसर, बुली, समझाया? मेरा खाले, आपने एंज्वाई किया होगा, अलजेब्रा में यही होता है, जब समझ में आता है, तो सब कुछ बस होता चला जाता है, और अलजेब्रा के नीचर से अगर आप परचित हैं, तो आपको बड़ा मजा आएगा, आप जानते होंगी, किसी बच्चे को अगर अलजेब्रा में मन लग आता है, अलजेब्स